हैलो फ्रेंड्स मैं न्यू अपडेट के साथ बार बार आता रहता हूं दोस्तो आज जो है न्यू अपडेट आया है सीवीएसी बोर्ड कलास तेन्थ त्वेल्थ रिवेनी एक्जाम डेट दुर बीश सीवीएसी बोर्ड दसवी और बरवी रिवेनी एक्जाम डेट यह है अब तक की सुचना दोस्तो यह जो है कोई फेक न्यूज नहीं आप लोग को मैं पूरा एकदम नूटिफिकेशन पर जाकर के और न्यूज पर जाकर के बता रहा हूं जो कि अभी मेरा इंटरनेट चालू है आप लोग देखी सकते हैं क्या कहर आया सुचना स्वाप लोग को मैं बताना चाहता हूं आप लोग हमेशा अपडेट रहने के लिए इस चैनल को जगूर सब्सक्राइब कर लें तो चलिए फटा फ़र सुरू कर देते हैं कहरा इसी बेसी बोर्ड कलास तेन तुय थरी रिवैनिंग एक्जाम डेट सीट दुह साइट पर जारित की जाएगी आप आगे देखिए क्या कर रहा है यहां पर आप लोगदेखी रहे холод के को फ्यक्नी पूर्ड नहीं है दोस्तों उसके बाद आप लोग इहां पर बताया जा रहा है क्या बताया जा रहा है सोध्याम दिजएगा कि सीवी एसी जो भी एक्जाम लेता है ले टेस्ट अपडेट सीवी बारहवी एस्टुडेंस तो अभी एक्जाम भी पूरा पूरे नहीं हुए थे समझ रहे बारहवी को और तेंद का बीच में ही लोकडाउन लग गया इसमें दस भी के जो एक्जाम रह गये थे उनमें कुछ ऐसे थे जो ज़ूरी भी शाग के नहीं थे वही बारहवी के कुछ एक्जाम होने के लिए बाकी है दर असल सीबी एस्सी ने एक्जाम कराने को लेकर एक ऩेटी बनाई है एक नीती बनाई है बोड अब केवल उनी विसायों के एक्जाम कराएगा जो की ज़ूरी है इस तरह बोड ने बारवी के 29 विसायों ताय किये ठीक है ताय किये उसके बाद आके दखे क्या कर रहा है ताय किये जिनके एक्जाम कराए जाएंगे एक बार लोकडाउन खत्म होने के बाद साफ हो जाएगा कि एकजाम कब से सुरू हो गए उसके बाद आप लोग देखिए फिर क्या कर रहा है केंद्रिय माधमिक सिछा बोर CVSC CVSC ने दस भी बारवी बोर एकजाम से जूरी जनकारी परने के लिए CVSC यदिकारी वेबसाइट पर वीजिट कर फकते है करोना वायरस महमारी के चलते पैदा हुई इस्तिती को ध्यान में रखते हुए केंद्रिय माधमिक सिछा बोर CVSC बीदेशो में दस भी बारवी का अक्षाओ की बची हुई बाची हुई परिक्षाय नहीं लेगा पुना परिक्षा सुरू होने से लगग 10 दिन पहले बोर्ड सभी छात्रों को सुचित कर देगा कि यह परिक्षा की स्तिती को होगा दोस्तों अधिकारीक वेबसाइट पर जा करके आप लोग ज़ूर चेक करें ठीक है बहुत ऐसा जो है क्या कर रहा है स्वध्यान देजिए देख रहा है आप लोग पढ़ रहा है फैक न्यूज फैला रहा है उसके लिए चिताब नहीं है वह फैक न्यूज नहीं फैला है दोस्तों बेस्ट अपलक जय हिंद जय भारत